नमस्कार दोस्तों, इस वक्त की तमाम बेहद बड़ी खबरें, मुख्य समाचार आप लोगों के लिए लेकर के आए हैं दोस्तों, जहां पर एक एक करके चलेंगे, दिन भर की सभी बड़ी खबरें आप तक आगे इसी वीडियो में पहुंचाएंगे दोस्तों, जहां पर जानेंगे कि कांग्रेस का अभियान शुरू होते ही बीजेपी में मचा हड़कंप, मित्र मंडली में मची है खलबली, Rahul Gandhi को जनता कर रही है लगातार आर्थिक रूप से मजबूत। जानेंगे पूरी खबर तो वहीं बताएंगे कि एमपी में मंत्रिमंडल विस्तार में शिवराज और सिंधिया को बड़ा झटका और उधर राजस्थान में वसुंधरा समर्थक कई एमएलए की छुट्टी होती हुई नजर आ रही है। तो वहीं जानेंगे संसद सुरक्षा चूक मामले में विपक्ष का जोरदार हंगामा, विपक्ष के तेरह सांसद बहाल करो के नारे गूंजे हैं। इसी प्रकार की दोस्तों तमाम बेहद बड़ी खबरें आप तक आगे इसी वीडियो में पहुंचाएंगे। खबरों की तरफ बढ़ने से पहले दोस्तों, अगर आप लोग भी इंडिया गठबंधन और Rahul Gandhi के समर्थन में खड़े हैं तो अभी इस वीडियो को लाइक कीजिएगा दोस्तों, और कमेंट बॉक्स में hashtag we support Rahul Gandhi जरूर ही कमेंट कीजिएगा। जो पहली बड़ी खबर आ रही है बताते चलें। बड़ी खबर दोस्तों सामने निकल के आ रही है, सोशल मीडिया पर ट्रेंड हुआ है हैशटैग डोनेट फॉर देश। कांग्रेस के अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने लॉन्च किया अभियान, बोले अमीरों से चंदा लिया तो उनकी माननी पड़ेगी। जी हां दोस्तों, आप लोगों को यहां पर खबर बताते चलें, कांग्रेस अध्यक्ष की तरफ से बड़ा बयान आया है जिसमें उन्होंने कहा है कि डोनेट फॉर देश के द्वारा हम आम जनता से मदद लेकर के देश को आगे ले जाने का काम करेंगे। कांग्रेस को हमेशा ही आम जनता की मदद मिलती रही है। महात्मा गांधी जी ने भी देशवासियों की मदद लेकर के देश को आज़ादी दिलाई थी। यह पूरे देश में एक मुहिम बन रही है जिसमें लोग आगे आकर के देश के लिए डोनेट कर रहे हैं। ये यहाँ पर देख सकते हैं कि कांग्रेस पार्टी ने अपना अभियान लॉन्च कर दिया है डोनेट फॉर देश, यानी कि कांग्रेस पार्टी को आर्थिक तौर पर मजबूत यहाँ पर आम जनता के द्वारा अब किया जाएगा, यानी कि बीजेपी को जो उसके उद्योगपति मित्र फंडिंग करते हैं उसका मुकाबला अब आम जनता करेगी। और वहीं पांच राज्यों में चुनावी नतीजे मन मुताबिक नहीं होने के बाद भी कांग्रेस के उत्साह में कोई भी कमी नहीं आई है। एक तरफ पार्टी भारत जोड़ो यात्रा पार्ट टू शुरू करने की बात कर रही है तो दूसरी तरफ 2024 के लोकसभा चुनाव से पहले ऑनलाइन चंदा इकट्ठा करने के लिए देश के लिए दान नाम से अभियान शुरू करने का फैसला ले लिया है। कांग्रेस के अभियान की टैगलाइन होगी, बेहतर देश के लिए कांग्रेस को आपकी जरूरत है, भारत को आपकी जरूरत है। यानी कि कुल मिलाकर के अब जनता के पास कांग्रेस पार्टी पहुंची है, जिसके बाद आम जनता का लगातार यहां पर समर्थन भी कांग्रेस पार्टी और Rahul Gandhi को मिलता हुआ नजर आ रहा है। दोस्तों इसके साथ ही अगर आप लोग भी कांग्रेस पार्टी और Rahul Gandhi के समर्थन में खड़े हैं तो वीडियो को लाइक कीजिएगा। दोस्तों जो अगली अपडेट आ रही है उसकी तरफ बढ़ते हैं।
बड़ी खबर दोस्तों सामने निकल के आ रही है मध्य प्रदेश से, जहाँ पर एक बार फिर से शिवराज सिंह चौहान नजरअंदाज किए गए हैं। वहीं सिंधिया को भी दे दिया है बीजेपी के केंद्रीय नेतृत्व ने बड़ा झटका। मध्य प्रदेश में मंत्रिमंडल विस्तार को लेकर के दिल्ली में मीटिंग हुई है। उस मीटिंग में मुख्यमंत्री, डिप्टी सीएम और वहीं पार्टी के अध्यक्ष, एमपी से आने वाले केंद्रीय मंत्री, पूर्व केंद्रीय मंत्री और अब विधायक प्रहलाद पटेल, नरेंद्र सिंह तोमर, कैलाश विजयवर्गीय जैसे तमाम नेता मौजूद रहे, लेकिन पूर्व सीएम शिवराज सिंह चौहान नहीं बुलाए गए दिल्ली, यानी कि उनको एक बार फिर से नजरअंदाज किया गया है, उनको पूरी तरह से साइड लाइन किया जा रहा है बीजेपी की तरफ से। और वहीं बताते चलें, सीएम मोहन यादव के मंत्रिमंडल का जल्द ही होगा विस्तार, 16 से 18 नामों पर बनी है सहमति सूत्रों के अनुसार। ये बड़ी खबर सामने निकल के आई है। और इतना ही नहीं, यहाँ पर मोहन यादव की सरकार में सिंधिया का दबदबा कम हो जाएगा और उनके समर्थक मंत्री यहाँ पर बहुत ही कम बनाए जाएँगे। यानी कि देख सकते हैं कि एक तरफ कुल मिलाकर के शिवराज को नजरअंदाज किया जा रहा है, उनको ज़्यादा भाव नहीं दिया जा रहा है और वहीं अब सिंधिया को भी बड़ा झटका दिया है। उनके समर्थक विधायकों को बहुत ही कम तादाद में मंत्री बनाया जाएगा और कुछ ऐसा ही राजस्थान के अंदर भी देखने को मिल रहा है, जहां पर वसुंधरा राजे के कई समर्थकों का पत्ता कटता हुआ नजर आ रहा है, यानी कि उनका दबदबा मंत्रिमंडल में ज्यादा नहीं रहेगा। तो वहीं दोस्तों जो अगली खबर आ रही है उसकी तरफ बढ़ते हैं। संसद में विपक्ष का जोरदार हंगामा। जी हां दोस्तों, संसद की सुरक्षा चूक मामले में विपक्ष लगातार अमित शाह के बयान की मांग कर रहा है। संसद की सुरक्षा में चूक की घटना को लेकर के लोकसभा में प्रश्न सदन के दौरान विपक्षी सांसदों का हंगामा जारी रहा। और वहीं अधीर रंजन चौधरी ने लोकसभा स्पीकर को लिखा पत्र, तेरह सांसदों का निलंबन रद्द करने की यहां पर मांग की गई है। लोकसभा में कांग्रेस पार्टी के नेता अधीर रंजन चौधरी ने लोकसभा अध्यक्ष ओम बिरला को पत्र लिखकर के शीतकालीन सत्र के शेष भाग से निलंबित किए गए तेरह सांसदों का निलंबन रद्द करने की मांग की है। उन्होंने यहाँ पर आरोप ये भी लगाया है कि कार्रवाई बीजेपी के सांसद पर होनी चाहिए थी, बयान अमित शाह को देना चाहिए था, लेकिन यहाँ पर विपक्षी सांसदों पर ही कार्रवाई कर दी गई। तो वहीं दोस्तों जो अगली खबर आ रही है उसकी तरफ बढ़ते हैं। 2014 के पहले जब केंद्र में यूपीए की सरकार थी तब यहां पर मीडिया निष्पक्ष हुआ करता था और यहां पर अन्ना हजारे भी प्रदर्शन करते हुए नजर आते थे। उसी पूरे मामले पर पवन खेड़ा ने जोरदार हमला बोला है। जी हां दोस्तों, बताते चलें, गोदी मीडिया को जमकर के लताड़ा है उसी के चैनल पर। पवन खेड़ा जो कि कांग्रेस के प्रवक्ता हैं, उन्होंने यहां पर गोदी मीडिया और सरकार को निशाने पर लिया है। पवन खेड़ा ने कहा है कि जिस तरह का मीडिया मोदी जी को मिला है, ऐसा मीडिया हमें सिर्फ एक महीने के लिए दे दो, फिर देखो जादू क्या होता है। इतना ही नहीं, उन्होंने आगे कहा है कि ना पुराने वाले अन्ना आगे आते हैं, ना कोई नया अन्ना पैदा होता है, क्योंकि खबरों का प्रस्तुतिकरण ही ऐसा होता है जैसे कि विकास का यज्ञ चल रहा है और सरकार के खिलाफ बोलने वाले लोग पापी हैं, जो यहाँ पर उनके काम में विघ्न डाल रहे हैं, ऐसा यहाँ पर मीडिया दिखाती है, जिसके कारण आम जनता में भ्रम फैल जाता है, लेकिन जमीनी स्तर पर सच्चाई कुछ और ही होती है। ये यहाँ पर देख सकते हैं कि गोदी मीडिया को पवन खेड़ा ने निशाने पर लिया है और कहा है कि जिस तरह का मीडिया मोदी जी को मिला है, ऐसा मीडिया हमें सिर्फ एक महीने के लिए ही दे दो, फिर देखो क्या होता है, कैसे यहाँ पर सरकार बनाई और कैसे सरकार गिराई जाती है, हम ये करके भी दिखाएं। ये यहाँ पर दोस्तों बड़ी खबर सामने निकल के आई है। लगातार इंडिया गठबंधन गोदी मीडिया पर भी हमलावर है और वहीं अन्ना हजारे जो कि केंद्र में बीजेपी की सरकार बनने के बाद से ही लगातार गायब चल रहे हैं, उनके द्वारा कोई भी प्रदर्शन नहीं किया जाता है, उस पर भी पवन खेड़ा ने निशाना साधा है। तो वहीं दोस्तों जो अगली अपडेट आ रही है उसकी तरफ बढ़ते हैं। बड़ी खबर दोस्तों सामने निकल के आ रही है, मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल से पूछताछ के बिना ही चार्जशीट दाखिल कर सकती है ईडी। जी हां दोस्तों, आप लोगों को बताते चलें, दिल्ली के कथित शराब घोटाला मामले में ईडी जल्द ही चार्जशीट दायर करने की तैयारी में नजर आ रही है। बताया जा रहा है कि ईडी मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल को पूछताछ के लिए बुलाए बिना ही आम आदमी पार्टी के खिलाफ यहां पर इसी हफ्ते चार्जशीट दाखिल कर सकती है। दरअसल 9 दिसंबर को ईडी ने राज्यसभा सांसद और आम आदमी पार्टी के राष्ट्रीय कोषाध्यक्ष नारायण दास गुप्ता से पूछताछ की थी और वहीं अब बताया जा रहा है कि ईडी यहां पर जल्द ही अरविंद केजरीवाल के खिलाफ चार्जशीट दाखिल कर सकती है। ईडी ने 2 नवंबर को सीएम केजरीवाल को पूछताछ के लिए बुलाया था, लेकिन तब उन्होंने ये कहते हुए जांच में शामिल होने में असमर्थता व्यक्त की थी कि उन्हें चुनाव प्रचार के लिए अपनी यात्रा करनी है। ये यहां पर देख सकते हैं कि लोकसभा के चुनाव से पहले केंद्रीय एजेंसियां और भी ज्यादा एक्टिव होती हुई अब नजर आ रही हैं। ये यहाँ पर दोस्तों इस समय की आज की तमाम बेहद बड़ी खबरें, मुख्य समाचार थे दोस्तों जो हमने आप लोगों तक पहुंचाए। अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया हो तो दोस्तों अब इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, ज्यादा से ज्यादा इन खबरों को, मुख्य समाचारों को शेयर कीजिएगा अपने सभी दोस्तों में, और चैनल पर नए हैं तो दोस्तों चैनल को जरूर ही सब्सक्राइब कीजिएगा। वीडियो देखने के लिए आप सभी दोस्तों का बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।